नमस्कार, DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं मनीषा जोशी। आज हम मौजूद हैं मुंबई के कलीना में, जहां पर विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल कलीना प्रखंड विद्यानगरी जिला की ओर से आयोजित किया गया है राम जन्म महोत्सव। आइए जानते हैं यहाँ पर मौजूद आयोजक से ही आज के कार्यक्रम के बारे में। आज के कार्यक्रम के बारे में बताइए, राम जन्म महोत्सव किस तरह से मनाया जा रहा है?
मैं Sachin Dixit, विद्यानगरी जिला के अंतर्गत कालीना प्रखंड आता है, जो विश्व हिंदू परिषद के माध्यम से आज कई वर्षों से यहाँ पे राम उत्सव मनाया जा रहा है, जो कि हमारी परंपरा है सनातन वैदिक हिंदू धर्म के प्रति उत्सव, जो हमारे श्री राम प्रभु आराध्य हैं, जो पूरे सनातन के धर्म का आदर्श हैं, उनका जन्म उत्सव आज के दिन रामनवमी के दिन हुआ था बारह बजे करीब में। उस उत्सव को निमित्त हम लोग यहाँ पे आज कालीना प्रखंड में कालीना चौक पे विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल के पदाधिकारी कार्यकर्ताओं के साथ में एक कार्यक्रम आज कई वर्षों से चले आ रहा है और चलते रहेगा, ऐसा हमारा प्रयास है। और जो हमारे सनातन धर्म श्री राम प्रभु जी आदर्श हैं और उनका हमारे पूजनीय हैं, हमके हम सबका प्रेरणा स्रोत हैं, आज उनका जन्म उत्सव मनाया जा रहा है। मैं जन्म उत्सव इसलिए कह रहा हूँ कि राम जी आज भी इस धरती पे हैं, विराजमान है और उनके साथ में हनुमान जी भी हैं। इसके लिए हम लोग आज जन्म उत्सव मना रहे हैं, ना कि जन्म जयंती मना रहे हैं। ये हमारे सनातन धर्म का बहुत बड़ा प्रतीक है, आदर्श है। इसके लिए हम लोग ये आज कार्यक्रम रख रहे हैं, जिसमें अनिल दिवटे जी, अपना अशोक प्रजापति जी और सुधीर दिवटे जी का प्रयास से और सभी कार्यकर्ताओं का प्रयास से ये कार्यक्रम हो रहा है और हम लोग यही चाहेंगे कि आगे तक होता रहे।
अच्छा, कितने सालों से आप लोग इसी तरह से राम जन्म मना रहे हैं?
हम कई वर्षों से, आज तकरीबन दस वर्षों से भी मना रहे हैं यहाँ पे, और आगे में हमारा प्रयत्न रहेगा कि हमारा जो धर्म है इसके प्रति बाकी संख्या में जो सनातनी है वो भी जुड़े, यहाँ पे आए और हमारा धर्म क्या है, राम कौन है, हमारे आदर्श कौन है, उसको जाने और समझे। क्योंकि आज के युवा जो हैं बस सोचते हैं कार्यक्रम है और निकल लेते हैं, लेकिन ये हमारे आदर्श है। ये कार्यक्रम करने का एक ही उद्देश्य है कि हमारा समाज जगे और श्री रामचंद्र प्रभु का आदर्श पे चले और उनके बनाए हुए रास्ते पे चले और सनातन धर्म को मानते हुए आगे बढ़ते रहे।
अच्छा, राम जन्म उत्सव पर आज उनके महोत्सव पर खास क्या-क्या आयोजन किया गया है उस बारे में बताइए।
यहाँ पे आज प्रभु श्री राम जी के जन्म उत्सव के दिन सत्यनारायण भगवान का पूजा रखा गया था और यहाँ पे जो स्कूल के बच्चे हैं उनके लिए कुछ ऐसे बुक्स वगैरह और पेंसिल दिया गया, बांटा गया, जिससे उन्हें इसलिए दिया गया कि वो आके देखें यहाँ पे क्या कार्यक्रम क्या हो रहा है। ये माध्यम से आजकल बच्चे को कुछ मिलता है तो आते भाग के आता है, मुझे प्राइज़ मिलने वाला है, कुछ मिलने आता, आता है, इसलिए आज ये प्राइज़ दिया जा रहा है और ये सत्यनारायण भगवान का पूजा आज हुआ। जय श्री राम।
अच्छा, ये पूरे कोरोना में लॉकडाउन में के बाद पूरे दो साल बाद आप लोग इतने धूमधाम से मना पा रहे हैं राम जन्म राम उत्सव, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, कैसा महसूस कर रहे हैं आप लोग?
हम लोगों ने तो दो साल जो अपने दिल की बात बता रहा हूँ मैं, सारे कार्यकर्ताओं की बात बता रहा हूँ, कैसे हम लोगों को चैन भी नहीं आता जब हम लोग चौक पे आते थे कोरोना का टाइम में कि ये उत्सव मैं जो दर वर्षों से हम लोग करते चले आ रहे हैं वो नहीं हो पा रहा था। आज प्रभु श्री रामचंद्र की कृपा से कोरोना महामारी भी ख़त्म हुआ है और आज हम फिर से वही समावेश के साथ में और उत्साह के साथ में ये राम जन्म उत्सव मना रहे हैं। बहुत सुखद आनंद हो रहा है। जय श्री राम।
जय श्री राम। तो देखा आपने यहाँ पर कलीना में राम जन्म उत्सव मनाया जा रहा है और किस तरह से यहाँ के आयोजक, और आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं कितने, अ, सा-, कितनी संख्या में यहाँ पे राम भक्त मौजूद है और वहाँ पे सत्यनारायणपूजा पूजा हो रही है। चलिए आइए, यहाँ पर जो हमारे साथ भजन मंडल है, यहाँ पर हमारे साथ गायक मौजूद है, उनसे बात करते हैं आज के भजन के बारे में। आज राम जी का, अ, जन्मोत्सव है, उस पर आप लोग भजन गा रहे हैं, तो कुछ एक खास भजन हमारे दर्शकों के लिए हो जाए राम जी का।
क्या बात है। सबसे पहले तो मैं आप सभी का खूब खूब आप सबको साधुवाद देता हूं और बधाई देता हूं कि आज राम जी का जन्म उत्सव है और मैं तमाम जो भी आपके माध्यम से हमारे सभी दर्शकों को भी मैं खूब खूब तहे दिल से उन सभी को मैं खूब खूब साधुवाद देता हूं, धन्यवाद देता हूं, बधाई देता हूं। क्योंकि हम जब बेटे का जन्मदिन होता है तो कितना धूमधाम से मनाते हैं और हम अपने बच्चों का जन्मदिन होते हैं किस तरह केक काटते, तरह तरह से लोग वैदिक परंपरा से भी मनाते हैं, कोई अपने बाहरी परंपरा विदेशी परंपरा जो केक बनाकर उसे मोमबत्ती जलाकर फूंक मारकर बुझाते हैं। तो मैं इस राम जन्मोत्सव के इस ऐसे शुभ बेला पर मैं आप सभी तमाम दर्शकों से मैं निवेदन करूंगा कि जैसे हम राम जी का जन्मोत्सव मनाते हैं, दीप जलाकर मनाते हैं, आज अयोध्या में भी पूरी दीपोदान हो रही है और जैसे हम राम जी का जन्म दिवस दीप जलाकर मनाते हैं, ऐसे ही आप सब भी अपने बच्चों का जन्मदिवस दीप जलाकर करें, न कि मोमबत्ती जलाकर फूंक मारकर बुझाए। ये हमारी देसी परंपरा नहीं, ये विदेशी परंपरा है। जिस शास्त्र कहता है जीवन में जोत से जोत जलाना चाहिए, लेकिन आज हमारा हिंदुत्व कहीं न कहीं आज खतरे में पड़े हैं कि लोग अपने देश की परंपरा न मानकर विदेशी परंपरा को मानकर मोमबत्ती जलाते हैं और फूंक मारकर उसे बुझाते हैं। जिसके जीवन में पहले ही फूक मारकर दिया बुझाओगे वो लड़का कितनी बड़ी उन्नति करेगा। तो मैं आप सभी को आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से ये संदेश देना चाहता हूँ कि आप अपने बच्चों का जन्मदिन मनाइए, खूब धूमधाम से मनाइए, लेकिन दीप जलाकर मनाइए, उसे बुझाकर मत मनाइए। केक काटने के बजाय आप उतने ही पैसे को अगर कोई गरीब दीन दुखी बच्चों को अगर आप खिलाते पिलाते हो तो मेरा मानना है शायद आपका बच्चा का बहुत अच्छा जन्मोत्सव है। और, और आपने भजन कहा तो ठीक है, एक लाइन बोल देते हैं कि देख लो मेरे दिल के नगीने में, देख लो मेरे दिल के नगीने में श्री राम जानकी बैठे हैं मेरे सीने में, श्री राम जानकी बैठे हैं मेरे सीने में। बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि अभी भी हम कार्यक्रम करके आ रहे हैं। आज बैल बाजार में कई सालों से निकलती यात्रा, बहुत बड़ी यात्रा, मुझे लगता है मुंबई में सबसे बड़ा अगर कोई राम जन्मोत्सव का कोई अगर यात्रा निकलता है तो वो कुर्ला बैल बाजार से लाखों की पब्लिक होती है। आज मैं अपने आंखों से देख के आया, वहाँ पुलिस ही कम से कम हज़ार बारह सौ से ज़्यादा पुलिस लोग थे व्यवस्था बनाने के लिए, तो बहुत अच्छा लगा। और वहाँ भी तीन बजे से यात्रा में था, सात बजे तक वहाँ था, उसके बाद यहाँ भी आया। यहाँ काली, कालीना विधानसभा के भी हमारे विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता बहुत बढ़िया और बहुत ही अच्छे ढंग से मनाते हैं और धूमधाम से। और ये कार्यक्रम काफ़ी रात तक चलता है, ये जो चहल पर देख रहे हैं ऐसा ही काफ़ी समय तक रहता है। तो बस आप सभी को खूब खूब साधुवाद है, आप सब खूब ऐसे ही आप सबकी भक्ति बढ़े, यही शुभकामना के साथ जय श्री राम।
यहाँ पर कलीना में राम जन्म महोत्सव पर आज हमारे साथ मौजूद है या आयोजक कार्यक्रम के, आइए उनसे जानते हैं आज के कार्यक्रम के। आप ये आज राम जन्म महोत्सव मना रहे हैं यहाँ पर, उसके बारे में बताइए कार्यक्रम के बारे
अ, जय श्री राम। पहला मेरा नाम सुधीर विजय वाट है और मैं विद्यानगरी जिला का सहमंत्री हूँ। ये राम उत्सव हम लोग पिछले 18 साल से कंटिन्यू मना रहे हैं कि ऐसा चौक है कि यहाँ कभी कोई भी कार्यक्रम होता नहीं था। पिछले 18 साल से कंटिन्यू ऐसे भव्य कार्यक्रम कर रहे हैं और जितने कलीना के हिंदू लोग हैं हर किसी को निमंत्रण देके और ना किसी से पैसा लेके कुछ भी नहीं, ये स्वयं अपने कार्यकर्ता अपने जेब से खर्चा करके स्वयं का पैसा खर्चा करके ये कार्यक्रम हम संपन्न करते हैं। और इसके बाद में ये कार्यक्रम में जो ले लोग आते हैं उनको कुछ ना कुछ एक ऐसा विषय हम देते हैं कि हर घर में जाके अपने घर में वो विषय करना कि सबसे पहला हिंदू, हिंदू का घर कैसा होना चाहिए, तो उसमें तुलसी का पौधा होना चाहिए। सबसे पहला, सबसे पहला हम रोटी निकालते हैं तो हमारी मान्यता है कि सबसे पहला रोटी गाय को होता है, लास्ट रोटी कुत्ते को होता है। मगर धीरे धीरे हम वो मान्यता भूल गए। और क्या होता है कि घर की जो पत्नी है, होम मिनिस्टर है, सबसे पहले वो रोटी खा लेती है और लास्ट का रात का जो रोटी होता है वो अपने पति के लिए होता है। तो वो उल्टा हो गया, कुत्ता लाश में हो जाता है और घर की ये होता है। तो वो परंपरा हम लोगों को जागरूक करना चाहते हैं और लोगों को समझाते हैं कि क्या होना चाहिए। हमारे घर में सबसे पहला तुलसी का पौधा होना चाहिए, हमें सबसे पहला डेली तिलक लगा के पूजा करके निकलना चाहिए। और कुछ नहीं तो हमारे घर में तीन चीज़ होना चाहिए, घी, दूध और दही। ये तीनों में कृष्ण का वास होता है और ये तीन चीज़ हमारे घर में होने से हमेशा घर का लाभ होता है, घर में शांति होती है और घर में हमेशा खुशहाल होता है। इस चीज़ का हमने कॉन्सेप्ट लगा और हर घर में हम लोगों को ये लगा रहे। कम से कम पिछले ये अठारह साल में कम से कम हमसे तीस से चालीस हज़ार तुलसी वाटक हमने किए है कंटिन्यू, और लोगों को जागरूक किए कि, कि तुलसी का पौधा का महत्व क्या होता है, उसके बारे में घर में तिलक, सबको तिलक लगाना चाहिए, घर से बाहर निकलने से पहले भगवान का नाम लेना चाहिए, घर के बाहर निकलने से पहले हम सबको बोलते हैं कि ठीक है मैं मेरी माता जी मैं जा रहा हूँ, पत्नी को बोलता जा रहा हूँ, मगर हम जाते जाते भगवान को भी बोलना चाहिए कि मैं रिटर्न आ रहा हूँ, तो खुशहाल रहेगा, कभी कुछ भी नहीं होगा, कुछ आपदा नहीं होगा। ऐसी परंपरा हम लोगों को सिखा रहे हैं। और पिछले अठारह साल से ये कार्यक्रम हो रहा है और भव्य कार्यक्रम हो रहा है। आज तक इतना किसी का कोई ऑब्जेक्शन नहीं, पुलिस की गाड़ी नहीं, कुछ नहीं। उनको मालूम है शांति से कार्यक्रम करेंगे और शांति से ये होगा। जय श्री राम।
जी, अ, कोरोना महामारी के दौरान आप लोग पहली बार इतने धूमधाम से राम जन्म राम महोत्सव मना रहे हैं, तो उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
जैसे कि कोरोना के इसमें हम जितना कोरोना के महामारी में काम किए उतना नॉर्मल उसमें भी काम नहीं किए। कम से कम हमने पिछले जितने ये दो साल के कोरोना में हम सत्तर से अस्सी हज़ार घर को सैनिटाइज किए हैं। हर दिन हर दिन हम कम से कम आठ से दस हज़ार परिवार को हम भोजन कराते थे। सबको तीन महीने का राशन हमने विश्व हिंदू परिषद के माध्यम से दिया है। और ऐसा कोई घर नहीं कलीना में जिसके घर में कोरोना के माध्यम से इनका घर में कुछ पका ना होगा। यहाँ तक कि हम जो बिहारी मजदूर है, यहाँ के उत्तर प्रदेश के लोग हैं, बिहार के लोग हैं, हर दिन कम से कम प्रशासन की उससे और जो हमारे ऊपर के जो टीम है उनके माध्यम से हर दिन इसी चौक पे कम से कम आठ से दस बस यूपी और बिहार के लिए हम ये किए। हम कोरोना में ज़्यादा काम किए, हमने कभी घर में बैठा नहीं और हमें हमें ईश्वर की शक्ति है हम सबको, और एक भी कार्यकर्ता को कोरोना नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। हमने और देर से अच्छा कोरोना में ज़्यादा काम किए। उसके बाद में ऐसा नहीं कि कोरोना में हमने राम उत्सव नहीं किया, कोरोना में हमने आह्वान किया हर घर में, हर घर में जाके आरती करना, हर घर में दिया जलाना, हर घर में कंटिन्यू हमारा कार्यक्रम हुआ। ठीक है
जी, आप लोगों का काम बहुत सराहनीय है जी, धन्यवाद। अ, आप क्या कहना चाहेंगी आज के कार्यक्रम के बारे में?
जय श्री राम। मेरा नाम रोशनी भरत यादव है, मैं करीना प्रखंड की कार्यकर्ता हूँ। ये सब हमारे टीम टीम मेंबर्स हैं और हम सब नौ दिन नौ दिन नवरात्रि के नौ दिन सबके घर में जाके भजन कीर्तन, यहाँ तक कि हनुमान चालीसा सब पाठ करते हैं और हम अच्छी वाइब्स देते हैं, मतलब अच्छी वाइब्स देते हैं सबको।
कि सबके घर में एक अच्छी वाइब्स आए और सब अपने घर में प्रसन्न रहे और हमसे सब खुश होते थे। हम जहाँ जाते थे सब खुश होते थे, सबके चेहरे पे एक स्माइल आती थी। धन्यवाद।
सुना आपने यहाँ पर आयोजक और यहाँ पे जो महिलाएं कार्यकर्ता है बजरंग दल की महिला कार्यकर्ता और यहाँ पे जो गायक थे उन्होंने राम जी का एक खास भजन भी सुनाया। और यहाँ पे यहाँ पे मौजूद भक्तों का, राम भक्तों का, राम लोगों का क्या कुछ कहना था आज के कार्यक्रम के बारे में। कैमरामैन हर्षद कामने के साथ मैं मनीषा जोशी, DRV NEWS मुंबई।